हेलो एन हाई हेवर्वान कैसे हैं आप सब आए होपा आप लोग सब बहुत बढ़िया होंगे तो आज कल आपकी तरफ मौसम कैसा चल रहा है यहां तो बहुत ठंड है तो ठंड के इसाप से सोचा कुछ बेकिंग कर ली जाए तो बेकिंग में सोचा क्या किया जाए तो देखा बनाना रखे हुए थे तो फिर इंस्टेंट आइडिया क्लिक किया कि चलो लेट्च मेक बनाना ब्रेड और फ्रेशली बेग बनाना ब्रेड तो बहुत ही जादा यमी लगती है और ठंड का मौसम था बेकिंग करने का दिल था बनाना ब्रेड पसंद है जब होटल में काम कर करती थी तो बहुत जादा पसंद था ब्रेकफरस में तो इसको बना के आप स्टोर भी कर सकते हैं तो आएए चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं जैसा कि आप लोगों ने अल्रेटी देखा मैंने दो केले लिए उसमें हाफ कप ऑईल डालो और केलों को अच्छे से मैश कर लिया है याद रखिएगा इसकी प्योरी नहीं बनानी है इसको अच्छे से मैश करना है तो इसको प्लीज ग्राइंडर में मत करिएगा ऐसी फोक से मैश करिएगा तो इसके बाद मैंने यह पे दो एग्स ले लिए और उसमें हाफ कप शुगर ले लिए शुगर को आगऑ उ शुगर को अच्छे से विसक करना है तो मेरे पास तो यह ठाए तो मैंने मेरे लिए यह असान है बट आप लोग हांड वुष्कर से भी ऐसली कर सकते है तो थोड़ा सुगर लेगा बट उसमें हो जाएगा तो पस इसको एत्के से विसक करना है कि इसमें जो कालर होता है वो चेंज हो जाए योग का कलर हलका सा क्रीम कलर का हो जाए जब वो हो जाए उपर तक air bubbles आ जाए तो इसमें थोड़ा सा very license डालिए और मैंने यहां पर फ्लार लिया और बहुत important step है इसको याद रखेगा कभी भी कभी भी एक साथ फ्लार नहीं डालना है दीरे दीरे करके डालना है मैंने यह पर बन का फ्लार लिया था अब देखिए मैं cut and fold method से इसको mix कर रही हूं आप थोड़ा सा डालिए फिर mix करिए फिर थोड़ा सा डालिए फिर mix करिए अगर आप सारा एक साथ डाल देंगे तो lumps के chances है तो अब उसके बात क्या किया मैंने मैंने अच्छे से इसको mix कर लिया है अब देख सकते हैं कि कोई भी lumps नहीं पड़े है और मैंने जो यह बनाना और ओइल को मैश किया था उसको भी मैं धीरे धीरे डाल रहे हूं थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा और लंप्स के चांसे कम है तो प्लीज यह बहुत ही जादा इंपॉर्टन्ट स्टेप है उसको प्लीज जल्द बाजी में आके मत करिएगा दीरे दीरे करिएगा टेक यो टाइम अराम से एक दम जैसे की यहां पर मैं कर रहे हूं अराम अराम से डाला अच्छे से मिक्स किया सब मिक्स होने के बाद लास में मैंने वन फोर्ट एसपी बेकिंग पाउडर को इसमें आट किया है बेकिंग पाउडर क्या काम करता है यह अच्छे से उसको राइस और लाइट बनाता है बैटर को तो अब तल यह बेकिंग के तैयारी कर लेते हैं यहां पर मेरे पाद केक तो केक रिंग के आउटर में मैं क्यों लगा रही हूँ मैं आउटर में ओई लगा के फिर फॉइल पेपर को उससे वो कावा करूंगी सो दाट फॉइल पेपर अच्छे से स्टाक हो जाए और हमारा जितना भी बैटर है वो बाहर लीक ना हो तो इस प्रोसेस को अच्छे से करिएगा और मेक शूर यह फॉइल पेपर अंदर की तरफ टरंड मत करिएगा बाहर की तरफ टरंड करिएगा अंदर की तरफ टरंड करेंगे तो जब आपका बैटर राइज होगा तो फॉइल पेपर उसके अंदर जा सकता है ठीक है आयोप आप लोगको यह प्रोसेस समझ हो जाए अब मेरे पास जो यहां पे आवन है वो उसमें एर फ्रायर भी है और आवन भी है तो बहुत सारी चीज़े मिक्स है तो मैंने क्या किया है मैंने यहां पे 30 मिनट्स के लिए 170 डिग्री सेल्सियस पे अपना टेंपरेचर को सेट किया है और बेकिंग करने जब हम लोग स्टार्ट करेंगे तो याद रखिएगा हमें स्टीम प्रोवाइड करनी होती है तो स्टीम के लिए मैंने ट्रे में थोड़ा पानी डाला है अगर आपके पास आइस क्यूब्स है तो आप आइस क्यूब्स भी आड़ कर सकते हैं बट मैंने यहां पे पानी डाला है लंबे प्रोसेस तक लंबे टाइम तक इसमें स्टीम मेंटेन रहेगी अब आप लोग जैसा की देख सकते हैं कि यह अच्छे से राइस हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करते हैं तो चेक करने का सबसे अच्छा तरीखा है टूटपिक से अगर आपकी टूटपिक क्लीन निकल तो आप देखिए कितना जादा सॉफ्ट है और इसको प्लीज गरम गरम एक बर जरूर ट्राइ करिएगा और आप इसको सुबर टी टाइम के साथ भी इंजॉई कर सकते हैं टी टाइम के साथ भी इंजॉई कर सकते हैं नॉर्मल भी आप जैसे फ्रूट केक वगरा लेते हैं तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करेगा और प्लीज एक बर इसको जरूर ट्राइ करेगा और अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करेगा और अच्छी के जरू हो जरूर को अबूर करेगा